तो हमने अभी तक पहला पेशवा देखा जो प्रोमिनेंट बने थे, उनका नाम था Balaji Vishwanath. कब तक? 1708 में बने थे और 1713 में प्रोमिनेंट हो गए थे और इन्होंने पेशवाशिप को इतना प्रोमिनेंट कर दिया कि अब छत्रपति से ज़्यादा इंपॉर्टेंट पोस्ट पेशवा की हो गई 1719 तक। और पेशवाशिप को क्या कर दिया? हेडेट्री कर दिया। तो हेडेट्री करने की वजह से 1719 में जब इनकी डेथ हो गई तो फिर इनके बेटे बने कौन? बाजीराव फर्स्ट। कब तक? 1720 से लेकर 1740 तक। और यहाँ तक हम लोगों ने पढ़ लिया है। अब तीसरे पेशवा 1740 में आए तीसरे पेशवा। तीसरे पेशवा का नाम था बालाजी बाजी राव। क्या नाम था? बालाजी बाजीराव, जो बाजीराव के पुत्र थे, बेटे। तो इनका नाम एक्चुअल में क्या था? बालाजी। क्या नाम था? बालाजी। लेकिन हमें ये पता है कि जब हम गुजरात, महाराष्ट्र या साउथ इंडिया जाते हैं तो वहाँ हम एक ट्रेंड चलता है कि जो पुत्र होता है यानी कि सन होता है वो अपने नाम के बाद अपने नाम और टाइटल के बीच में अपने पिता का नाम जरूर लगाता है। जैसे बाजीराव और इनका नाम बालाजी, तो बालाजी और राव के बीच में पिता का नाम बाजी, तो बालाजी बाजी राव। ठीक है। और इन्हीं को फर्स्ट और इन्हीं को कहा जाता था नाना साहिब। और इनका टाइम पीरियड है 1740 से 1761, 20-21 साल तक ये भी पेशवा रहे। ठीक है। अब हुआ क्या कि भाई पेशवा हो गया था हेडेट्री, तो हेडेट्री हो गया लेकिन छत्रपति का पोस्ट खत्म नहीं हुआ, छत्रपति का पोस्ट था। तो इस वक्त छत्रपति कौन थे? तो छत्रपति थे Shahuji ही। तो लिखिएगा appointed as Peshwa by Shahuji. तो Shahuji ही छत्रपति हैं, लेकिन Shahuji अभी क्या हैं? सिर्फ नाम के हैं, अब उनकी कुछ खास चलती नहीं है। ठीक है, चलती किसकी है?
बताइए? पेशवा की चलती है। और पेशवा हेरिडेटरी हो चुका था, तो बाजी के बाद, बाजीराव के बाद उनके बेटे बालाजी बाजीराव। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, हम्म, लिखिएगा, during his Peshwaship up to year 1752, up to year 1752, Maratha, Maratha empire reaches to its zenith. Maratha empire कहाँ? अपने जेनिथ पे पहुंच चुका था। किसके समय? बालाजी बाजीराव के समय। अच्छा, इन्हीं के टाइम पीरियड पर, बालाजी बाजीराव के टाइम पीरियड पे ही क्या हुआ? Shahuji की डेथ हो गई। ठीक है, ठीक, तो लिखिएगा, लिखिए, हाँ देखिए, ऐसे लिखिएगा, इन 1749 Maratha किंग, Maratha किंग यानी कि छत्रपति, Maratha किंग Shahuji डाइड। ठीक, ठीक है, तो जब Shahuji की डेथ होगी तो Shahuji क्या करेंगे? अपना वारिस बनाकर जाएंगे छत्रपति की जगह किसी को, कहे कि वो छत्रपति की पोस्ट भी तो क्या है, हेरिडेटरी पोस्ट ही तो है, है ना। तो वो किसको बना के जाते हैं? तो लिखिएगा, लिखिएगा Shahuji nominated his successor Ram Raja, राम राजा, Rajaram नहीं, राम राजा, ठीक है। Shahuji अपना किसको बना के जाते हैं सक्सेसर? राम राजा को, R A M R A J A, Ram Raja, ठीक है। अब क्या होता है, तो नेक्स्ट पॉइंट में लिखिएगा, लिखिए Balaji Bajirao, Balaji Bajirao signed, क्या साइन करता है? ट्रीटी ऑफ संगोला। ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा, ट्रीटी ऑफ संगोला, ठीक है। या इसको एग्रीमेंट कह लीजिए या ट्रीटी कह, जो भी कह लीजिए, कहीं एग्रीमेंट लिखा है कहीं ट्रीटी लिखा है तो परेशान नहीं होना है। संगोला किसके किसके बीच की बात है? बालाजी बाजीराव और नए छत्रपति राम राजा, ठीक है। और इसमें हुआ क्या था, तो ट्रीटी ऑफ संगोला यहां लिख लीजिएगा ब्रैकेट में, या ऐसे लिख लीजिए विथ छत्रपति राम राज, ठीक है। तो हुआ क्या था इसमें, इसमें बहुत अच्छी सी बात डील साइन कर ली थी इन्होंने ऑफिशियल। क्या ऑफिशियल डील की, लिखिएगा यहां पर, अकॉर्डिंग टू दिस ट्रीटी, कौन सी ट्रीटी? ट्रीटी ऑफ संगोला, इसकी बात हो रही है। अकॉर्डिंग टू दिस ट्रीटी क्या हुआ, now Chhatrapati become only nominal head and Peshwa of Pune become the real head of Maratha empire. तो ये क्या था? तो मैंने तो कहा कि Balaji Vishwanath ने ही ये कर दिया था Maratha को प्रोमिनेंट, पेशवा को प्रोमिनेंट बना दिया और छत्रपति को क्या कर दिया, नॉमिनल हेड किया। लेकिन इसमें और उसमें अंतर क्या है? ये एग्रीमेंट क्यों साइन हुआ? ये एग्रीमेंट इस वजह से है कि इसने ऑफिशियली डिक्लेयर कर दिया। क्या कर दिया? ऑफिशियली। जब ट्रीटी साइन हो गई तो ट्रीटी साइन मतलब क्या हुआ? ये ऑफिशियल हो गया कि अब छत्रपति सिर्फ नॉमिनल हेड है। अभी तक क्या था? अभी तक अनऑफिशियल था कि आ, क्या कहा जाए, दरबार पर या एडमिनिस्ट्रेशन पर पेशवा की इतनी मजबूत पकड़ थी कि छत्रपति कुछ नहीं कर पा रहे थे। जैसे मुगल एम्परर में क्या हुआ, जो नोबल्स थे उन्होंने क्या किया, अपने आप को इतना मजबूत कर लिया कि मुगल एम्परर नाम मात्र का रह गया और नोबल्स जिसको चाहते थे उसको मुगल एम्परर बनाते थे। मुगल एम्परर की हत्या भी हुई, फर्रुख सियर का हमने देखा कैसे हत्या करवाई गई Maratha किंग Balaji Vishwanath के द्वारा। तो ये क्या था? लेकिन वहां पर कोई ट्रीटी ऐसे साइन नहीं हुई, यहां पर ट्रीटी साइन हो गई। यहां पर छत्रपति को थोड़ी इज्जत दी गई कि देखिए आप अपनी पोस्ट पर बने रहेंगे छत्रपति, आप कोई भी आए आप अपने वारिस बनाते जाइएगा, छत्रपति बने रहिएगा, यानी कि राष्ट्रपति बने रहिए और फिर अपने ही वारिस को राष्ट्रपति बना दीजिए, हमें कोई दिक्कत नहीं है, आपको सारा खर्चा वगैरह मिलता रहेगा, आप नॉमिनल हेड, आपके नाम पर ही सारा काम होगा। लेकिन काम करेगा कौन? पेशवा। डिसीजन कौन लेगा? पेशवा। आपको क्या करना है? सिर्फ उस पर अपना हस्ताक्षर करना है। पेशवा ने बोल दिया कि इतना परसेंट टैक्स लगेगा तो आप उस पर क्या करोगे? साइन कर दोगे, क्योंकि लोगों की आस्था छत्रपति के साथ है। तो इस वजह से क्या होगा कि आप सिर्फ, हाँ, कि छत्रपति ने ये आदेश दिया है, लेकिन वो एक्चुअल में आदेश किसका रहेगा? वो आदेश रहेगा पेशवा का। वो पूरा का पूरा काम कौन करेगा? पेशवा करेगा। ठीक है, तो इस तरह से पूरा मैटर हुआ। तो यहां पर अब ट्रीटी ऑफ संगोला, तो आपसे पूछा जाएगा ट्रीटी ऑफ संगोला क्या था? तो ट्रीटी ऑफ संगोला ये था कि ये ऑफिशियल हो गया कि now the Chhatrapati will be only nominal head of Maratha empire and Peshwa will be the real head या रियल पावर या रियल जो भी कर लीजिए, सब कुछ अब किसके हाथ में चली गई? पेशवा के हाथ में चली गई। ये ऑफिशियली हो गया, ठीक है ना। नेक्स्ट लिखिए, यहां तक हो गया। इसके बाद देखिए इन, अच्छा ट्रीटी ऑफ संगोला कब है? तो ये है 1750, 1750, क्योंकि 1749 में इनकी डेथ है, Shahuji की डेथ है। तो जैसे ही राम राजा बने वैसे ही क्या हुआ, एक साल में 1750 नेक्स्ट ईयर में ही कुछ ही महीनों में उसने ये ट्रीटीज वगैरह साइन करके कहा कि अब आप लोग आराम करो, सब कुछ हम समझ लेंगे, देख लेंगे। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिएगा, इन 1752 treaty with Mughal emperor. अब 1752 में मुगल एम्परर के साथ ट्रीटी हो रही है, तो 1752 का मतलब क्या हुआ, जाहिर सी बात है कि लेटर मुगल कोई बादशाह रहा होगा। तो अब यहाँ पर आपका काम है कि अब आप जाकर पीछे थोड़ा सा नोट्स पलटिए लेटर मुगल का, और अगर पूरा स्पेसिफिक बता दूं तो 1752 के समय मुगल एम्परर था अहमद शाह। ठीक है, और इसी अहमद शाह के टाइम पर अहमद शाह अब्दाली भी आया था। तो इस अहमद शाह के साथ इन्होंने ट्रीटी साइन की थी। क्या ट्रीटी साइन की थी कि तो ट्रीटी विथ मुगल एम्परर। तो अब आप, अभी मैं यहाँ नहीं लिखवाऊंगा, आप क्या करोगे, पीछे जाकर लेटर मुगल में चेक करोगे और 1752 के समय कौन मुगल एम्परर था वहां देखिए, पढ़िए और फिर लिखिए। यहाँ पर मुगल एम्परर का नाम लिखिएगा, तो उसको क्या कीजिए, थोड़ा सा गैप छोड़ दीजिए। ठीक है, क्या कीजिए, गैप छोड़ दीजिए थोड़ा सा, ताकि उस मुगल एम्परर का नाम लिख सके आप। ठीक, तो लिखिएगा treaty with Mughal emperor signed to collect chauth from entire, from entire Mughal empire, from entire Mughal empire. तो जब आप मुगल एम्पायर से से चौथ यानी कि टैक्स वसूलोगे तो उसके बिहाफ में आपको कुछ देना पड़ेगा मुगल एम्पायर को। तो इन्होंने क्या दिया? And in return Maratha will protect them. तो अब सोचिए इतनी बड़ी बात कि इतना बड़ा मुगल एम्पायर जिसको अकबर ने बनाया, जहांगीर, शाहजहां और औरंगजेब ने उसको और बड़ा किया, उस मुगल एम्पायर के बादशाह की ये हालत हो गई सत्रह सौ बावन में आके कि वो मराठों के साथ, जो अभी जस्ट नया नया एक किंगडम डेवलप हुआ था, कब? औरंगजेब के टाइम में तो डेवलप हुआ, अभी सत्रह सौ अस्सी में तो Shivaji की मौत हुई थी, डेथ हुई थी, तो कब कितना हो गया? ये सत्रह सौ बावन, सोलह सौ अस्सी में डेथ हुई थी, सत्रह सौ बावन चल रहा है, तो पचास तीस अस्सी साल ही तो हुआ। मैं ये कह रहा था कि अभी Shivaji की डेथ कब हुई? सिक्सटीन एट्टी में Shivaji की डेथ हुई। और अभी क्या टाइम चल रहा है? सेवनटीन फिफ्टी टू। अभी जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो सेवनटीन फिफ्टी टू, तो कितना साल हो गया? पचास तीस अस्सी साल। एट्टी ईयर्स में वो मुगल सल्तनत जिसका बादशाह औरंगजेब था और जो मराठों को दबाने की कोशिश कर रहा था, उस मुगल सल्तनत की हालत ये हो गई कि अब उसी मुगल सल्तनत का एम्परर यानी कि जो बादशाह है वो क्या कर रहा है, वो मराठों के साथ ट्रीटी साइन कर रहा है कि तुम हमें प्रोटेक्ट करो इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों साइड से, और उसके बदले हमारे अंडर जो एरिया है, और एरिया मतलब यूं समझ कि आगरा, अजमेर और नॉर्थ वेस्ट का प्रोविंस, बहुत बड़ा एरिया तो बचा भी नहीं था, तो उस एरिया का जो चौथ है वो तुम क्या करो, तुम कलेक्ट कर लो, यानी कि टैक्स तुम कलेक्ट कर लो, मराठे कलेक्ट कर लें। और इन लोगों की हालत ये थी कि जो बंगाल से थोड़ा बहुत जो पैसा आता था उसी पर ये लोग निर्भर हो गए थे मुगल वाले। ये हालत हो गई थी किसकी? मुगल एम्पायर की। यहाँ तक सब ठीक है। और इसी ट्रीटी की वजह से, यही जो 1752 में ट्रीटी साइन हुई, इसी ट्रीटी की वजह से आगे चल के 10 साल बाद क्या होगा, थर्ड बैटल ऑफ पानीपत मराठों को लड़ना पड़ेगा अहमद शाह अब्दाली, और उसमें क्या होगा, मराठों की पावर लगभग लगभग खत्म सी हो जाएगी। तो खैर अभी तो इसके बीच में भी कुछ घटनाएं होती हैं, उनको लिख लेते हैं, उसके बाद फिर हम लोग लिखते हैं कि कैसे थर्ड बैटल ऑफ पानीपत तक पहुंचेंगे। तो इसके बाद की घटनाएं लिखते हैं, सीरीज वाइज चलते हैं, ठीक है, कूदेंगे नहीं हम लोग। चलिए चलिए, तो 1752 तक की कहानी हम लोग देखिए। इसके बाद क्या होता है लिखिए, इन 1754 Maratha under leadership of Raghunath Rao dethrone Ahmad Shah and give the throne, give the Mughal throne किसको, टू आलमगीर सेकेंड। तो अहमद शाह को डिथ्रोन भी किसने किया था, मराठों ने किया था, लेकिन बालाजी बाजीराव ने नहीं किया था। ये जो मुगल दरबार में मराठों के ऑफिसर थे रघुनाथ राव, उन्होंने ये सारा काम किया था और फिर किसको दे दिया, बना दिया गया, आलमगीर सेकंड को बना दिया गया, ठीक है। और फिर वही हुआ कि आलमगीर सेकंड, तो फिर वहां जाके पढ़िएगा लेटर मुगल में, तो आपको पता है कि आलमगीर सेकंड को उसके वजीर इमाद उल मुल्क ने मर्डर करवा दिया और शाहजहां थर्ड को बनाया। शाहजहां थर्ड भी खत्म हो गया तो फिर शाह आलम सेकंड बना। तो शाह आलम सेकंड जब बना तो वो थोड़ा सा समय तक रहा, लेकिन कैसे रहा, तो शाह आलम कभी दिल्ली आया ही नहीं, ठीक है, वो दिल्ली आया ही नहीं। उसको कौन, Maratha जबरदस्ती दिल्ली लाकर बैठाते और फिर उसकी हत्या होती है। खैर चलिए, तो इसके बाद लिखते हैं नेक्स्ट। तो अब कौन आ गया, मुगल बादशाह हो गया आलमगीर सेकंड। तो ये मराठों और मुगल सल्तनत के बीच की पूरी एक तरह से क्या है, आपको बनाना पड़ेगा एक शॉर्ट नोट, क्या, मराठे एंड मुगल्स। तो मराठे एंड मुगल्स का बनाएंगे तो पहले Shivaji और औरंगजेब की कहानी बनाएंगे, उसके बाद फिर Balaji Vishwanath किसको, कौन से मुगल एम्परर को मर्डर करते हैं वो लिखेंगे। उसके बाद बाजीराव के समय कौन सा मुगल एम्परर था और क्या-क्या ट्रीटी हुई। फिर उसके बाद बालाजी बाजीराव और उस वक्त कौन-कौन मुगल एम्परर था और किसको कब हरा-, हटाया गया। तो ये पूरा आपको एक शॉर्ट नोट बनाना पड़ेगा। तो यहाँ जब इसको पढ़ेंगे और मुगल एम्पायर पढ़ेंगे तो दोनों को मिलाकर आपके शॉर्ट नोट बनेंगे। बनाने को तो मैं अभी आपको बना के दे दूंगा, लेकिन उससे क्या होगा कि आप फिर पढ़ोगे नहीं, आप उसको लेकर बैठ जाओगे रटने। लेकिन जब आप वहाँ जाकर पढ़ोगे दोनों को मैच करा करा कर, तो आपको क्या होगा कि एक बार यहाँ पढ़ा तो यहाँ एक पॉइंट लिखा, फिर उसको जाकर लेटर मुगल में पढ़ा, देखा और वहाँ से मैच किया और फिर दोनों लाइन को मैच कराया। तो जब ऐसे आप एक शॉर्ट नोट बना लोगे ना Maratha एंड मुगल्स का, तो आपका याद हो जाएगा, अच्छा ये Maratha छत्रपति के साथ ये कहानी थी, अच्छा इस Maratha पेशवा के साथ इस मुगल अंपायर की कहा, बादशाह की कहानी थी, अच्छा इस मुगल अंपायर की डेथ में मराठे इन्वॉल्व थे, तो कौन मराठे इन्वॉल्व था, तो एक में बाजीराव था, तो एक में रघुनाथ राव है। ठीक है, तो इस तरह से आपको कहानी पढ़नी पड़ेगी। फिर बालाजी बाजीराव के समय देखिए एक अहमद शाह के बदले आलमगीर भी आ गया, तो बालाजी बाजीराव के समय दो Maratha चीफ हो गए, अरे मुगल अंपायर हो गए। इसके बाद ये हटता है तुरंत छः साल के अंदर, तो शाह आलम भी आ जाएगा। तो बालाजी बाजीराव के समय तीन Mughal empire, Ahmad Shah, Alamgir second, Shah Shahjahan third. तो ऐसे करके आप पढ़ोगे तो अपने आप चीज़ें सही रहेंगी। वहाँ शाहजहां थर्ड के बदले आपको शाह आलम सेकंड मिलेगा, लेकिन शाह आलम में आपको बताया हूँ मैं कि शाह आलम दिल्ली नहीं आता तो इमादुल मुल्क क्या करता है, शाह आलम के एवज पे शाहजहां थर्ड को एज ए सिंबॉलिक एम्परर बनाकर सारा काम करता है। ठीक है, तो वो आप वहाँ जाकर जब देखोगे आलमगीर के वाले टॉपिक के बाद जब आपको शाह आलम सेकंड बार है तो वहाँ पर आपको शाहजहां थर्ड का नाम बताया हूँ और पूरा फ्लो चार्ट बनाकर समझाया भी हूँ। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट लिखिए। In 1757, in 1757 Maratha attacked Delhi and removed, कौन था उस वक्त बताइए, Najib ud Daula from post of, पूरा लिखिए उसके बाद बताता हूँ, Mir Bakhsh which was representative of Ahmad Shah Abdali. ये क्या था? अहमद शाह अब्दाली ने अटैक इतनी बार किया था और मैंने क्या कहा, शाह आलम सेकंड दिल्ली आने को तैयार ही नहीं हो रहा था। ठीक है, तो कुछ समय तक तो क्या हुआ, आ, गुलाम कादिर भी वहां पर अपना क्या चलाया, एक तरह से अपनी ऑटोक्रेसी चलाई, और गुलाम कादिर को महाजी सिंधिया ने हराया था। ठीक है, तो महाजी सिंधिया किसके थे? Maratha के कॉन्फेडरेटर थे ना। तो जब ये अहमद शाह अब्दाली बार बार अटैक कर रहा था और ये लोग क्या हो रहे थे, शाह आलम आ ही नहीं रहा था, तो वहां पर अहमद शाह अब्दाली ने अपने एक व्यक्ति को दरबार में नियुक्त कर दिया था। ठीक है, किसको? अपने एक व्यक्ति को दरबार में नियुक्त किया जिसका नाम था नजीब उद दौला। तो और ये किस पोस्ट पर था? मीर बख्श, यानी कि इसके पास आर्मी थी। तो मराठों ने दिल्ली इसमें अटैक करके नजीब उद दौला को भी हटाया, जो अहमद शाह अब्दाली का रिप्रेजेंटेटिव था, और फिर मुगल अंपायर को वहां पर इस्टेब्लिश करवाया। ठीक है ना। नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, इन सेवन, वहां पर ये बातें आपको नहीं बताई, क्यों? क्योंकि ये बातें मुगल अंपायर से रिलेटेड नहीं है, ये बातें Maratha अंपायर से रिलेटेड है। इसीलिए कह रहा हूं ना कि दोनों को फिर साथ में करके आपको पढ़ना पड़ेगा, वहां और यहाँ की घटनाओं को साथ में लेके आपको पढ़ना पड़ेगा। समझ में आई बात? नेक्स्ट पॉइंट लिखिए, in 1758 Raghunath Rao throw threw out किसको? प्रिंस तैमूर। कौन है ये? सन ऑफ अब्दाली। कहाँ से? फ्रॉम पंजाब। तो अब्दाली इतनी बार अटैक कर रहा था तो वो क्या कर रहा था, यहाँ पर अपने लोगों को रख कर क्या कर रहा था, यहाँ से पैसे की, मतलब यहाँ से टैक्सेशन वगैरह करा के अपने तरफ इकट्ठा कर रहा था। तो फिर क्या हुआ, जब मराठों ने ये ट्रीटी साइन कर रखी थी मुगल सम्राट के, एम्परर के साथ, यानी बादशाह के साथ, तो इन्होंने फिर पूरा अपने आप को मजबूत किया और धीरे धीरे ये जो अब्दाली की जो भी यहाँ पर कुछ जो कुछ था उसको हटाना शुरू किया। तो पहले नजीब उद दौला को हटाया, कहाँ से? दिल्ली से। दिल्ली से नजीब उद दौला को हटाने के बाद फिर इन्होंने क्या किया, जो अब्दाली ने अपने बेटे तैमूर को पंजाब में बिठा कर रखा था उसको भी वहां से हराकर भगाया। इस तरह से इन्होंने दिल्ली और पंजाब तक के पूरे एरिया को क्या किया, पर्शियन एम्परर अहमद शाह अब्दाली के कंट्रोल से फ्री किया। अहमद शाह अब्दाली के का जो कुछ भी यहाँ पर असर था उससे फ्री किया, ठीक है ना। लेकिन अभी भी शाह आलम क्या है, भागा हुआ है। शाह आलम अब 1759 में शाह आलम बन जाएगा एम्परर, और शाह आलम फिर आएगा नहीं, क्योंकि आलमगीर 1759 में हो जाएगी डेथ। तो अभी तक तो आलमगीर है, अभी तक राजा कौन है मुगल एम्परर का 1758 तक आलमगीर, जिसको रघुनाथ राव ने शाहजहां शहंशाह बनाया है। तो इस आलमगीर को जब इन्होंने बनाया था तो इस आलमगीर ने अपनी सेना भी दी और मराठों की सेना, तो मुगलों और मराठों की सेना ने मिलकर पहले क्या किया, नजीब उद दौला को भगाया और फिर उसके बाद अब्दाली के बेटे तैमूर को पंजाब से भगाया, ठीक है। तो अब्दाली के असर से मुगल अंपायर को किसने, मराठों ने फ्री किया, लेकिन किसके सपोर्ट से, रघुनाथ राव के सपोर्ट से, रघुनाथ राव के नेतृत्व में। अब क्या होगा, जब आप अब्दाली के रिप्रेजेंटेटिव को दिल्ली दरबार से भगाओगे, उसके बाद आप उसके बेटे को तैमूर को पंजाब से हराकर भगाओगे, तो अहमद शाह अब्दाली क्या करेगा, उसका बदला लेगा। तो लिखिएगा next point, Ahmad Shah Abdali accepted this as a challenge and in 1761 and in 1761 this turns into third battle, third battle of Panipat. तो ये क्या था, ये आपको वो घटनाएं लिखाई गई जिसकी वजह से थर्ड बैटल ऑफ पानीपत हुआ। नहीं तो होता क्या, मैं डायरेक्ट आपको लिखवा देता कि इन्होंने 1752 में ट्रीटी साइन की अहमद शाह के साथ कि हम तुम्हें अं-, अंदर और बाहर हर तरह से प्रोटेक्ट करेंगे। और फिर क्या करता है, सीधे सीधे लिखवा देता कि हाँ 1761 में अहमद शाह अब्दाली ने अटैक किया और उसमें क्या हुआ, इनकी मराठों की हार हो गई। लेकिन ऐसा नहीं, मैंने आपको उसके बाद क्या है 1752 के बाद आपको क्या है 1754 में इन्होंने क्या किया, मराठों ने रघुनाथ राव की मदद से पहले अहमद शाह को हटाकर आलमगीर को बनाया राजा। अब आलमगीर के ने जब मराठों की मदद से राजा बना तो आलमगीर ने मराठों को सपोर्ट किया। तो फिर रघुनाथ राव ने सबसे पहले क्या किया, अहमद शाह अब्दाली के रिप्रेजेंटेटिव नजीब उद दौला को दिल्ली से हटाया, मीर बख्श जो बन के बैठा था रिप्रेजेंटेटिव अहमद शाह अब्दाली, और फिर अहमद शाह अब्दाली के बेटे तैमूर को पंजाब से भगाया। और जब इतना किया तो अब अहमद शाह अब्दाली क्या करेगा, इसको चैलेंज के रूप में लेगा, और चैलेंज के रूप में लेगा तो पूरा अपने लाव लश्कर के साथ, बड़ी सेना के साथ क्या करेगा, इन्वेड करेगा। और जब अब ये इन्वेड करेगा तो अब होगा मराठों और अहमद शाह अब्दाली के बीच में एक बहुत बड़ी वॉर, और इस वॉर को कहेंगे हम लोग थर्ड बैटल ऑफ पानीपत। तो अब यहाँ आपको पढ़ा, पढ़ाऊंगा थर्ड बैटल ऑफ पानीपत 1761। तो यहाँ तक चीजें क्लियर हैं, तो इसको रब करते हैं और अब पढ़ते हैं third battle of Panipat. Third battle of Panipat आपको अब, अ, पूरा पढ़ाऊंगा क्योंकि ये थोड़ा सा लंबा है, इसमें पूरा बैकग्राउंड भी को तो समझ ही लिया, लेकिन इसमें क्या-क्या हुआ और इसके, इससे क्या रिजल्ट निकला वो सारी बातें आपको यहाँ बताऊंगा मैं, ठीक है। तो इसको रब कर रहा हूँ।